मंगलवार के दिन नगर परिशद बागली के द्वारा दो करोड की लागत से होने वाले विकासकारियों के लिए भूमी पुजन विधायक पहड से करनोजे द्वारा किया गया बागली नगर में विधायक के प्रयास से दो करोड रुपे से निर्मान कारी होना है उसी के लिए भूमी पुजन किया गया है बागली नगर में ट्रेंचिंग ग्राउंड बाउंडरी जनभागीदारी मत से एवं SGM योजना अंतरगत नाला निर्मानकारी लगभग 2 करोर रुपे की लागत से होना है जिसके लिए विधायक कर्नोजे द्वारा भूमी पुजन क किया गया इसी दोरान नगर पंचयत परिस्त बागली के माध्यम से बागली नगर में कुल 734 हिद्ग्राईयों को प्रधान मंतरी आवास्योजना का लाप प्राप्त हुआ है वहीं उक्तकारिक्रम के दोरान विधायक पहार से कर्नोजे मुख्य नगरपाली का अधिकारी मह शर्मा कमल यादव स्रीमती लक्षमी ग्रेवाल की उपस्तिती में प्रधान मंतरी आवास्योजना के अंतरगत 28 पात्र हिद्ग्राईयों के नए भवन के लिए भूमी पुजन किया गया वहीं प्रधान मंतरी आवास्योजना के अंतरगत बने गए 52 आवास परिवार का गर की जो नगर और कश्बा और गाउं को सुंदर और सवच बनाने के हिसाब से करोडों रुपे की सोगात भागली वासियों को दी है जो आज लगभग 200 परधानमंत्री आवास का भूमी पुजन और गरप्रवेश का काम भी हमने साथ में रखा है जो हमारे बागली नगर के कहीं गरीब लोगों को परधानमंत्री आवास की सोगात प्राप्त हुई है साथ ही नगर में नाली निर्मान और अन्य स्वच्छ अभियान के ताथ 2 करोड रुपे विशेश निदी से स्यूकरत हुए हैं इसके अलावा भी सम्षान उद्धान और चंबल नदी का घाट और स्वच्छता अभियान के ताथ 2 करोड रुपे और ऐसे करीब साड़े 4 करोड रुपे शुकरत हो रहे हैं जो हमारे इस बागली कस्वा के विकास को चार चान लगेंगे और हमारे इस छेत्र का विकास होगा और मैं चाहता हूँ कि हमारे बागली नगर के इसे काम को देखने के लिए लोग बाहर से आएं हम सभी नगरवासी इस पे विजिट करेंगे ध्यान रखेंगे अच्छा से अच्छा काम करें इस पैसा को सरकार ने हमारे लिए जो दिया है विशेश निदी दिये मैं बागली वा के नगर के लोगों को उना बधाई देता हूँ जो इसी तरीके से और भी नगर का विकास हो और विकास के लिए मद्यपरदेश सरकार और मोदी जी हमारे उपर महर्बान बने हुए हैं इसी लिए आज हर हर मोदी घरगर मोदी का नारा चल रहा है हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चेनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे टेल आइकोन को दबाना बिल्कुल भीना पुले